अरे इस बार तो पक्का हम लोग ही वल्ड कप जितने वाले है रे बाबा वाई भाई जड़ू कौन से चोर बाबा से भविश्य देखके आ गया तू ये भविश्य भविश्य पे विश्वास मत कर भाई अरे मैं कोई भविश्य देखके नहीं आया मैं स्कौर्ड में आ गया हो ना तो पक्का इस बार हम लोग ही वल्ड कप जितेंगे रे बाबा अरे चटब बी इस बार मैं वल्ड कप जिताऊंगा मैं अब दस रिस में बनूंगा अरे हैट्रिक मेरे आगे निकलने की कोशिश मत कर नहीं तो रन आउट करवा दूंगा रे बाबा अरे चटब बी तू अपनी ही टीम ओले को रन आउट करवाएगा तू हिरोनी विलन है विलन आए जड़ू बस बहुत हो गया तेरा अगर तूने इस बार किसी को भी रन आउट करवाया न तो बीना टिकेट के इंडिया भेज़ दूंगा तुझे अरे बीना टिकेट के इंडिया कैसे भेज़ेगा रे बाबा कही बैल गाड़ी में तू नहीं भेज़ देगा आय बैल गाड़ी में नहीं अगर तू किसी को रन आउट करवाएगा तो तेरे फिच्वाड़े पे बैट से ऐसे मारूंगा इंग्लाइंड से सिधा इंडिया में जाके गिरेगा तू अरे मैं समझ गया रे बाबा कुछ भी हो जाए किसी को भी रन आउट नहीं करवाना है अरे वोस सामबा मैं वर्ल्लकप की टीम में हूँ बता किस को हराना है रे सरकार मैं तो वर्ल्लकप की टीम में ही नहीं हूँ अरे वो सामबा, तू वर्ल्ड कप की टीम में नहीं है क्या, चल कोई बात नहीं, मैं किसी और को सामबा बना लूँगा सरकार ये दिनेश करतिक को क्यों लिया है टीम में, क्योंकि वो शारुखान की आवाज निकालता है इसलिए भाई अरे खड़े में डाल इस अंजली को, भूलो मत इस बार वर्ल्ड कप मुंबई में आना चाहिए आये मुंबई में क्यों आएगा, वर्ल्ड कप दिल्ली में या तो बैंगलोर में आएगा अरे भाई कहीपे भी आए, इंडिया में आना चाहिए अरे तुम लोग टेंशन मतलो बाप का भाई का दादा का सापका विगट लेगा रहा तेरा भुमरा साला कभी-कभी लगता है कि अपुनिच भगवान है भगवान को हराना इतना आसान नहीं है अरे भगवान जी अगर इस बार कोई नो बाल दालाना तो गोली मार दूँगा अरे भई तुम मेरे को ढराया मत कर मेरी तो आवास ही बदल जाती है अरे चलो भई सब लोग जल्दी से IPL खतम करके वर्ल्ड कप लाने जाते हैं आप सब लोग अपना फेबरेट पिलेंग लवें कमेंट करके बताईए वीडियो पसंद आया तो लाइक करो और अभी तक सस्क्राइब नहीं किया तो कर क्या रहे हो यार जल्दी से सस्क्राइब करो